जैहिन दोस्तों मेरा ना मंकित सिर्ना है और My PCS Study के platform में आपका स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में में एक बहुत important मुद्धे पर बात करेंगे और facets of UPSC channel के माध्यम से मुझे जानने को मिला कि आप लोगों के मन में ये बहुत doubt है कि PYQs को किस तरीके से best way में utilize किया जाए Civil Services 2024 के लिए दोस्तों अब exam को hardly दो महिने हैं तो इन दो महिने में मैं आपको suggest करूँगा कि अगर आपने जो अभी मैं बताने वाला हूँ अगर आपने इतने previous question को cover नहीं किया है तो अभी आपको mock test देना बंद कर देना चाहिए और अगर आप देना चाहते हैं कि अगर आपको किसी particular topic में doubt है तो full length ना दे करके आप sectional test पे जाएए ये बस suggestion है आप इन्हें modification कर सकते हैं मैं आपको सारे conditions बताऊंगा उसके according आपके लिए जो best suitable होगा वो आप अपने according चूज करके उनमें आगे बढ़ सकते हैं देखे previous questions क्यों करना है किन exams के करना है इन चीजों पर तो हम बात नहीं करेंगे क्योंकि हमने कई बार discuss किया है और अगर आपने facets of UPSC channel के अगर आप regular viewer है तो आपको पता होगा हमने last two years से UPSC के रही नहीं किवल civil services के नहीं बलकि CDS, CAPF, NDA और जितने भी exams even state PSCs, UPSC के departmental exams हर exams के analysis करी है और हमने देखा huge number of questions repeat होते हैं civil services में भी काफी सारे questions directly repeat होते हैं अगर आप देखना चाहते हैं कि civil services के questions की क्या source है तो already मैंने video create की हुई है आप facets of UPSC चैनल में जाएंगे description में तो आपको link मिल जाएगा वहाँ से आप देखें और समझें कि किस तरीके से huge number of questions जो है previous year से हैं और standard sources से ही हैं तो कुछ random सवालों के पीछे भागने की बजाए अगर आप इनको बहुत solid कर ले अस्टेटिक सब्जेक्ट कमांड बना ले तो no doubt आपको definitely as मिलेगी तो इस चीज़ को अच्छे से समझ ले दोस्तो civil sources में जैसा कि हमें पता है जीएस वाले paper पे 100 questions रहेंगे तो जब आप 5 सालों का cover करेंगे तो यह 500 सवाल हो जाएंगे current affairs वाले questions भी आपको cover करने हैं बस यह देखने के लिए कि कौन से topics कौन से जो trend है pattern है थोड़ा उसका idea लग जाए ऐसा नहीं है कि current affairs के पीछे अगर आप समझेंगे तो उसकी in-depth analysis करनी है जैसे बाकी static subject की करनी है वैसा बिल्कुल नहीं है बस आप एक बार पढ़ें और उसे फिर समझ लें कि हाँ इस तरीके का question नहीं in topics के उपर आ रहे हैं खासर के science में जब आप देखेंगे satellite और बाकी जो भी core areas है उन पर काम करना है इस वज़ा से मैं current affairs के लिए कह रहा हूं बट cds का जब आप paper देखेंगे तो cds के paper में 120 सवाल होते हैं gs वाले में तो इसमें आप directly 20-30 question आजसानी से हटा सकते हैं केवाल आपको static वाले cover करने हैं इसमें जो science आती है 910th and CRT से उसे भी आपक अगर आपको इस तरीके से अच्छा साल में दो बार यह conduct होता है तो 200 सवाल जो है यह हो जाते हैं इस तरीके से 1000 question cds के अंदर निकल करके आते हैं CAPF में भी 125 सवाल होते हैं एक paper में बट आपको लगबग 900 सवाल ही करने होंगे काम के तो यह 500 question निकल करके आएगा यानि 2000 सवाल जो है यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे सो असल में यह जो 2000 question आप cover करेंगे इन्हें आप बिलकुल detail में करें जो भी static areas हैं उनमें जैसे अगर कोई topic आप पड़ रहें let's suppose subsidiary alliance से अगर एक सवाल आया है तो आप उसे in depth में जा करके cover कर लें और मैं कोसिस करूँगा कि जल्द ही मैं facets of UPSC channel में भी इन questions को आपके cover करवाऊं अब 2024 में कुछ paper conduct करवाए गये हैं UPSC के द्वारा जैसे combined geoscientist का paper है UPSC CISF का paper है LDCE वाला तो इनके questions भी आपको cover करने हैं detailed way में cover करना है क्योंकि आप देखेंगे कि इनके pattern से भी आपको काफी कुछ idea लगेगा कि civil search में किस तरीके का paper आने वाला है अगर आप मोक्टेश देना चाहते हैं practice के लिए तो definitely मना ही नहीं है बट जब आप इन 2000 सवालों को 2-3 बार revise कर लेंगे अच्छे से और आपके पास तब वक्त बसता है तब आप उन्हें cover करें यकीन माने utility बहुत कम है previous question सबसे priority पे है बहुत अच्छे से इन्हें आपको cover क करना है और अगर मैं बात करूं आपको यह चीजें topic wise compiled way में कहां से मिलेंगी obviously मैंने चैनल में cover कराया है link आपको मिल जाएगे description box में check out करें सारी चीजें freely available है तो उसका फाइदा लें PDF अगरा भी हमारे telegram चैनल पे share कर दी जाती है इन सब चीजों पर हम जल्द ही next video में बात करेंगे जुड़े रही है आप चैनल के साथ और अगर आप चैनल पर नए है तो subscribe जरूर करें अपने दोस्तों के साथ share करें धन्यवाद